Hello everyone, welcome to my channel wheel of fortune double one double one. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइज। सो, आज हम नेक्स्ट थ्री डेज़ की प्रिडिक्शन करेंगे। हम देखेंगे कि अगले तीन दिन आपकी लाइफ में क्या मिराकल होगा, क्या अच्छा हो सकता है, साथ में आपके पर्सन की FEELINGS क्या रहेगी नेक्स्ट थ्री डेज़ में, क्या नेक्स्ट एफर्ट्स होंगे, सब कुछ देखेंगे आपके ओवरऑल लाइफ के ऊपर। सो, ज़रूर एंड तक बने रहिएगा ताकि अगर अच्छी एनर्जीज आए तो आप उसे जल्द से जल्द क्लेम कर सकें। और एक timeless reading है, मतलब जब भी आप इस वीडियो को देखोगे उसके नेक्स्ट थ्री डेज़ के लिए ये प्रेडिक्शन एप्लीकेबल रहेगी। और general reading है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, which means कि आप सभी इसे देख सकते हो, चाहे आप किसी भी जेंडर के हो और साथ में किसी भी कल्चर के हो, एज के हो, आप सबके लिए है। ओके, सो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग को। बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें। न्यू ईयर के पहले तक डिस्काउंट रहेंगे पूरे तरीके से एनर्जाइज जेमस्टोन्स, क्रिस्टल्स पे, रेमेडीज़ पे, एक्टिवेटेड मिस्ट स्प्रे में। सो अगर आपको डिस्काउंटेड प्राइस में कोई भी प्रोडक्ट चाहिए तो ज़रूर से ज़रूर जल्द से जल्द इंस्टाग्राम में, व्हाट्सएप में कांटेक्ट कीजिए। ओके, और पर्सनल रीडिंग की भी स्लॉट्स ओपन है तो आप बुकिंग कर सकते हो। ओके, ऑलमोस्ट वन वीक ही बचा हुआ है न्यू ईयर आते आते। सो या hurry up because limited slots, limited orders होंगे। ऑलरेडी बहुत सारे ऑर्डर्स आ चुके हैं। सो अगर आपको चाहिए डिस्काउंटेड प्राइस में and also online tarot classes की fees and online candle course की फ़ीस भी डिस्काउंटेड प्राइस में ही है। सो अगर आप डिस्काउंटेड प्राइस में फ़ीस में सीखना चाहते हो Tarot card reading या कैंडल मैजिक, तो ये भी मौका आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। ओके, because आपको कम फीस में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और अगर ऑलरेडी आप बहुत स्पिरिचुअल बीइंग हो, इंट्यूटिव हो, तो आप डेफिनेटली आपके स्किल्स जो है वो इन्हेंस होंगे। सो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग को। कॉन्टैक्ट नंबर, इंस्टा आईडी सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। स्क्रीन पे भी आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा। कॉल मत कीजिएगा, कॉल्स अवेलेबल नहीं है। ओके, सिर्फ मैसेज के थ्रू आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सो लेट्स सी, सबसे पहले हम देखेंगे कि नेक्स्ट थ्री डेज़ आपके लाइफ कैसी रहेगी, उसके बाद आपके पर्सन की FEELINGS देखेंगे, वन बाय वन चेक करेंगे, तो एंड तक बने रहिएगा। We have projections, we have consciousness, we have existence, We have maturity. Wow. So guys, next three days आपके लिए बहुत ख़ास रहने वाले हैं, क्योंकि मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपके फेवर में ये तीन दिन रहेंगे। जैसा आप चाहोगे, जैसा आप मांगोगे, जैसा आप विश करोगे, वो सारी चीज़ें आपको इन तीन दिनों में होती हुई नज़र आ जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि जो भी आप चाहोगे वो आपकी होगी। तो नेक्स्ट थ्री डेज़ में आपका कोई अच्छा काम बन सकता है जो आप चाह रहे थे कि आपका काम बन जाए। नेक्स्ट थ्री डेज़ में ऐसा हो सकता है किसी स्पेसिफिक पर्सन से कुछ आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये इंसान आपसे ऐसे बिहेव करे या ये इंसान आपके लिए ये करे, वो चीज़ आपको नज़र आ जाएगी होते हुए, ठीक है। एंड नेक्स्ट थ्री डेज़ जैसा आप माइंडसेट, जैसा विशेष रखोगे, तुरंत तुरंत होती हुई नज़र आएगी, ठीक है। जैसे कि आपको मन कर रहा है कि घूमने जाने का, तो सडन आपको दिखेगा कि आपको मौका मिल रहा है घूमने जाने का। कुछ खरीदना चाह रहे हो नेक्स्ट थ्री डेज़, कुछ ना कुछ तरीके होंगे जिससे आप खरीद पाओगे, ठीक है। वेस खुलेंगे आपके, मैनिफेस्टेशंस पूरे होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं आपके नेक्स्ट थ्री डेज़, ठीक है। तो अब तक जो आप सोचते हुए आ रहे थे वो तो नेक्स्ट थ्री डेज़ होगी ही, मुझे यहाँ दिख रहा है, क्योंकि नेक्स्ट थ्री डेज़ बिल्कुल आपके फेवर में वर्क करेगा। जैसा चाहोगे, जो चाहोगे, जिस तरीके से चाहोगे कि ये तीन दिन मेरा रहे। अभी रीडिंग देखते वक्त, रीडिंग के बाद ही आप डिसाइड कर लेना कि आप अपने नेक्स्ट थ्री डेज़ कैसे चाहते हो, एंड उस थॉट पे फिक्स्ड रहना और देखना नेक्स्ट थ्री डेज़ आपके लिए बिल्कुल वैसे ही वैसा होगा। अगर ट्रैवलिंग करना चाहोगे वो होगा, ट्रिप पे जाना चाहोगे वो हो जाएगा अचानक से। किसी पर्सन का कमबैक चाहते हो, किसी पर्सन से कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हो या कोई चीज़ होता हुआ देखना चाह रहे हो, कोई काम बनता हुआ देखना चाह रहे हो, सब कुछ इन तीन दिनों में आपको नज़र आएगा, जैसा चाहोगे वैसा। ये चीज़ यहाँ क्लियरली दिख रही है, ठीक है। सो बहुत अच्छा एंड बहुत सेटिस्फाइंग, बहुत अबंडेंट से अबंडेंस से भरा हुआ ये तीन दिन नेक्स्ट आपका रहने वाला है, जहाँ पे जैसे आप जैसा जो जो चाहोगे आप वो वो चीज़ें तुरंत तुरंत होती चली जाएगी, ठीक है। बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं कहूँगी, ठीक है, लेकिन हाँ ऑलमोस्ट इतनी इच्छाएं पूरी होंगी जैसे आपको लगेगा कि हाँ चलो मेरी तरह चीज़ें हो रही हैं, मैंने जो चाह रहा चाहा है, चाह रही हूँ, चाह रहा हूँ, वो चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। ये चीज़ मुझे ज़रूर दिख रही है यहाँ पे। सो, अब देख लेते हैं कि आपके पर्सन यानी कि जो भी आपके दिल में है उस इंसान की FEELINGS क्या रहेगी नेक्स्ट थ्री डेज़ के लिए आपके प्रति। चेक करते हैं, सब देखेंगे हम, ओके, आपके लिए one by one. We have three of bows, queen of bows, my goodness, wow. We have the moon on water, And let's see the Archer. Wow, great energies. And bottom of the deck से we have, uh, Ace of Arrows. Okay, so आपके पर्सन की current feelings for the next three days आपके लिए क्या होगी, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन नेक्स्ट थ्री डेज़ में आपकी कोई ख्वाहिश पूरी कर रहे हैं जो आप उस पर उन, उनसे एक्सपेक्ट करते हुए आ रहे थे या कभी आपने उनसे मांगा हो, ठीक है। मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि उनके अंदर एक इमोशनल बैलेंस आ रहा है कहीं ना कहीं नेक्स्ट थ्री डेज़ में। नेक्स्ट थ्री डेज डेज़ में आपके पर्सन आपके प्रति बहुत इंक्लाइंड फील करेंगे, आपके टूवर्ड मैग्नेटिक पुल फील करेंगे एंड उन्हें दिल से इच्छा होगा कि जैसा आप चाहो वैसा वो आपके लिए करें। तो कुछ ना कुछ चीज़ जो आपने उनसे एक्सपेक्ट करी है, विश करी है या चाहा है, उस चीज़ को ये पूरा करेंगे। जैसे कि अगर आप इनसे चाह रहे थे कि ये इंसान आपको कॉन्टैक्ट करें, नेक्स्ट थ्री डेज़ के अंदर ये इंसान आपको कॉन्टैक्ट करेंगे। अगर आपने इन्होंने इन, इन्हें कभी कहा हो कि चलो घूमने जाते हैं, डेट पे जाते हैं, या मुझे तुमसे ये चीज़ चाहिए, वो चीज़ आपको ये नेक्स्ट थ्री डेज़ में या तो भिजवा देंगे या वो काम आपके लिए करेंगे। तो आपकी विश पूरी करेंगे और नेक्स्ट थ्री डेज़ में कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसे जेस्चर्स एंड एफर्ट्स ज़रूर डालेंगे जिससे आपके दिल की सेटिस्फैक्शन तो मिलेगी ही, साथ में इस रिश्ते में एक बैलेंस बनेगा जो कि थोड़ा बहुत कम हो रहा था इस वक्त, ठीक है। तो नेक्स्ट थ्री डेज़ आपके पर्सन पूरी तरीके से आपके होंगे एंड आपके प्रति ही फील करेंगे एंड आपके टूवर्ड्स इमोशनली एक्टिवेटेड फील करेंगे, ठीक है। जो भी एग्जिस्टिंग थॉट्स होंगे या दिमाग होगा वो सब साइड में हो जाएगा, ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है। So this person will focus on you, your desires, your needs, your wishes and they will try to fulfil that within this three days. Okay, ये चीज़ मुझे दिख रही है क्योंकि इस पर्सन की इच्छा बहुत पहले से चल रही थी कि ये इंसान इमोशनली कनेक्ट होकर आपके लिए सब कुछ करें, आपको खुशियाँ दें, लेकिन आपके तरफ बढ़ नहीं पा रहे थे। कुछ ना कुछ मन में डर था, कन्फ्यूजन था, अनसर्टिनिटी थी। बट मुझे दिख रहा है कि नेक्स्ट थ्री डेज़ में ये इंसान बहुत क्लियर हो पाएंगे एंड इनको फील होगा कि एक्सप्रेस करना, शो करना और आपके लिए एफर्ट डालना बहुत ज़रूरी है and it is totally necessary, ठीक है, एंड you deserve that. तो उस चीज़ को दिमाग में रखते हुए ये इंसान सोचेंगे कि नहीं, इसकी ख्वाहिश को पूरा करना मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है, ये, ये मुझसे ही तो मांगेगी या मुझसे ही तो मांगेगा, ठीक है। तो वो चीज़ उनको फील होगी कि अगर आप उनसे एक्सपेक्ट कर रहे थे कुछ या होप रखते थे तो क्यों रखते थे या क्यों रख रहे हो, इसी वजह से ना कि आप उनसे प्यार करते हो, आप आ, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए। तो ये चीज़ ये कहीं ना कहीं रियलाइज़ करेंगे, फील करेंगे the next three days and next three days में ये ज़रूर से ज़रूर बहुत अच्छा कुछ एफर्ट डालेंगे आपके लिए। चाहे आपका रिश्ता सही चल रहा हो तो और भी बेहतर हो जाएगा, अगर आपके रिश्ते में प्रॉब्लम है, ब्रेकअप है, सेपरेशन है, तो कुछ ना कुछ ज़रूर आपको प्यार, लव्ड फील करवाने के लिए एंड इम्प्रेस करने के लिए ज़रूर से ज़रूर करेंगे, ठीक है। और वो ऐसा नहीं होगा कि सुपरफिशियल तरीके से या फिर फॉर्मेलिटी के तरीके से कर रहे हैं कि करना पड़ता है तो कर रहे हैं, ठीक है। ये इंसान दिल से करेंगे उस चीज़ को because उनकी दिल से इच्छा होगी कि उन्हें आपकी ख्वाहिशों को पूरा करना है, आपके साथ बैलेंस रहना है।
और आप जैसा जैसा चाह रहे हो वैसे ऐसे चीज़ों में आपका साथ देना है, आपके साथ रहना है, ठीक है। आपके अगेंस्ट नहीं जाना है, बल्कि आपके साथ में कदम से कदम मिलाकर चलना है। ये चीज़ आपके पर्सन को नेक्स्ट थ्री डेज़ में फील होगी एंड फील होने के साथ साथ उसके accordingly this person will definitely put some magical and special efforts for you, ठीक है। तो बी रेडी गाइस, ओके, क्योंकि न्यू बिगनिंग यहाँ पे थ्री डेज़ में ही हो रही है। देखिए यहाँ पे सिक्स ऑफ वेसल्स हैं, एस ऑफ एरोज हैं, तो definitely clarity, communication, love, romance, flow is coming in your love life in within the next three days. Mark my words again, mark my words, okay. ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। चलिए और भी कार्ड्स देखते हैं। Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see. We have attachment number five. We have the sun number one. Great energy. देखिए आप दोनों के कनेक्शन में, आपके लव लाइफ में कुछ टॉक्सिक अटैचमेंट्स थे, जैसे कि attachment to you know insecurities, attachment to past, attachment to some toxic traits, attachment to doubts etcetera. But वो सारी चीज़ें डाइल्यूट होती हुई नज़र आ रही है in the next three days. Next three days आपके लिए बहुत ही चमत्कारी रहेंगे, सच में बहुत चमत्कारी रहेंगे। इन नेक्स्ट तीन दिन आप एक काम ज़रूर कीजिएगा कि सुबह जैसे ही आप उठते हो, नहाने के बाद, शावर लेने के बाद, आप ज़रूर सूर्य देव को पानी अर्पित करें, ठीक है। आप बालकनी में निकल के कर सकते हो, टेरेस पे जाके कर सकते हो, खिड़की से भी कर सकते हो, ठीक है, जहाँ पे सूरज दिखे तो सूर्यदेव को ज़रूर इन तीन दिन आप पानी चढ़ाने की कोशिश करें। आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, ठीक है, आपके ओवरऑल लाइफ के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। सूर्यदेव से आपको कृपा मिलेगी, आशीर्वाद मिलेगा, ठीक है। तो ज़रूर अगर आप कर सकते हो तो डेफिनेटली आप कीजिएगा, ठीक है। और मॉर्निंग के फर्स्ट हाफ में ही ट्राई कीजिएगा, बारह बजने के बाद, दोपहर होने के बाद मत कीजिएगा। अगर आप सुबह कर सकते हो तो ही ये रिचुअल जो मैंने आपको बताया, ठीक है, अर्ली मॉर्निंग में करोगे तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन फिर अगर अर्ली मॉर्निंग में नहीं हो पाती है तो दोपहर के बारह बजे के पहले ज़रूर कीजिएगा। और ऐसा नहीं है कि मन में लाभ पाने के लिए, बेनिफिट के लिए कर रहे हो, ठीक है, as a token of gratitude, love, respect and faith towards Suryadev, इस चीज़ को आपको करना है। तो दिल से अगर आपको लगे कि मुझे करना है और आ, उनके लिए आप ग्रेटफुल हो तो ही आप कीजिएगा। मन में ऐसा मत सोचिएगा कि ये करने से तो मुझे बेनिफिट मिलेगा, चलो फॉर्मेलिटी के लिए कर देते हैं, तो ऐसा मत कीजिएगा, ठीक है। क्योंकि जो डिवोशन है, वर्शिप भगवान को करना होता है, वो भगवान से दिल का रिश्ता होता है, तो उसमें हम अपने लाभ के लिए वो चीज़ को करते हैं ना, तो वो कभी भी ग्रांट नहीं होती है, ठीक है।
तो जब हम दिल से अनकंडीशनल वे में प्रे करते हैं या डिवोशन शो करते हैं या डिवोशनली कनेक्ट होते हैं, तभी भगवान हमारी सुनते हैं। लेकिन सिर्फ अगर हम सेल्फिश होके अपना काम हो जाने के लिए, काम निकलवाने के लिए, करने के लिए भगवान को बुलाते हैं, तो उस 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 you know prayer में ना शुद्धता नहीं होती है, तो वो फिर बाद में ग्रैंड भी नहीं होती है और फिर आपको लगता है कि भगवान ने तो सुना नहीं, ठीक है। भगवान आपकी हर एक बात सुनते हैं, ठीक है, लेकिन हमें उस उस लेवल पे जाके भगवान से वो रिश्ता भी क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके वो चीज़ होगी, तब जाके भगवान को डायरेक्ट आप जो भी बोलोगे उनके दिल में जाके उनको सुनाई देगी और वो जब आपको मदद करेंगे तो आप भी महसूस कर पाओगे कि भगवान ने ही आपको इस तरीके से मदद किया है, ठीक है। भगवान खुद रूप लेकर आकर आपको मदद नहीं करते, किसी ना किसी तरीके से मदद ज़रूर कर देते हैं, ठीक है। तो डिवोशन जो होनी चाहिए, वर्शिपिंग जो होनी चाहिए, ठीक है, प्रेयर्स जो होनी चाहिए वो दिल से होनी चाहिए, ठीक है, ताकि आप बस सही डायरेक्शन पे रहो, ठीक है। और जैसे आप अपने क्लोज्ड वंस को, लव्ड वंस को, फैमिली को याद करते हो, उसी तरीके से भगवान को भी आप याद कर रहे हो, ठीक है। भगवान के लिए भी आ, आपके दिल में, आपकी ज़िंदगी में एक जगह है उसके लिए, ठीक है। तो जब भी आप मन्नत मांगें, प्रे करें, ठीक है, और फेथ भी रखें तो उसे अनकंडीशनल रखें। ऐसा नहीं कि कुछ आपके लाइफ में बुरा हो रहा है तो भगवान को भूल जाओ, भगवान को कोसो, और कुछ अच्छा हो तो आप फिर सोचो कि हाँ भगवान के वजह से अच्छा हुआ, ठीक है। और, और एक चीज़ है, जब बुरा वक्त चल रहा होता है तो भगवान को इंसान बहुत बुलाता है, लेकिन जब सही वक्त आना शुरू होता है तो वो भगवान को भूल जाता है, ठीक है। तो ऐसा भी नहीं करना है आपको, चाहे सुख हो चाहे, चाहे दुख हो, जैसे आप अपने लोगों के साथ ज़िंदगी को आगे बढ़ाते हो वैसे ईश्वर को भी हमेशा अपने ज़िंदगी में रखिए, ठीक है। ईश्वर ज़रूर आपके पास रहेंगे, आपके हृदय में रहेंगे, आपको प्यार देंगे, आपको प्रोटेक्शन देंगे, आपको आशीर्वाद देंगे, ठीक है। क्योंकि कहीं ना कहीं एक ऐसी एनर्जी ज़रूर है जिसके बिना ना ये दुनिया चल सकती थी, ना ये दुनिया चल सकती है और ना ये दुनिया चल पाएगी। और इंसान या फिर जानवर, कोई भी जीव हो, एक ऐसी एनर्जी ज़रूर है जो कि हम जीवों को डेफिनेटली प्रोटेक्ट कर रही है, डायरेक्शन प्रोवाइड कर रही है। बस यही एक डिफरेंस है कि हमें रियलाइजेशन हो सकता है जल्दी हो जाए या लेट से हो जाए, ठीक है। तो यही चीज़ है, तो इस पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा। सो चलिए देख लेते हैं। एंड ऑल्सो बहुत लोगों को डाउट होता है कि हम इतने अच्छे हैं या हमने कभी कुछ नहीं करा, भगवान हमारी सुनते नहीं हैं। तो देखिए इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। पास्ट लाइफ का कर्म होता है, इस लाइफ टाइम का भी कर्म होता है। आपको बहुत बार लग सकता है कि आपने कुछ नहीं करा, ठीक है, आप बहुत अच्छे इंसान हो, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि आपने लाइफ में चॉइसेस ही गलत बनाए हों, डिसीशंस ही गलत लिए हो, आपने किसी को दुख नहीं दिया, कुछ गलत नहीं करा, लेकिन आपने खुद के लाइफ के लिए गलत चीज़ों को चूज़ करा। तो इसमें भगवान की कोई you know इन्वॉल्वमेंट नहीं होती है, क्योंकि ह्यूमन के पास ब्रेन है। भगवान ने ये फ्रीडम दी है कि मनुष्य को तुम जो चाहो तुम उस हिसाब से सोच समझ कर चीज़ों को डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। तो अगर हम खुद कुछ गलत डिसाइड करें और उसके अकॉर्डिंगली हमें कुछ कॉन्सिक्वेंसेस झेलना पड़े तो that should be our own responsibility. उसके लिए हम खुद दाए हैं, हम किसी और को, अपने फैमिली को, अपने फ्रेंड्स को या गॉड को ब्लेम नहीं कर सकते, ठीक है। तो ऐसा मत सोचिए। और जो लोग ईश्वर के पास होते हैं, जो लोग स्पिरिचुअल होते हैं, रिलीजियस होते हैं, उनकी भी लाइफ में प्रॉब्लम्स होती हैं जैसे बाकी लोगों की होती है, ठीक है। तो जो प्रॉब्लम्स हैं, जो दुख है, वो एक लाइफ का पार्ट है, जैसे हैप्पीनेस, अचीवमेंट भी एक लाइफ का पार्ट है। तो ऐसा नहीं है कि इस दुनिया में कोई इंसान सिर्फ खुश है, उसने कभी दुख नहीं देखा। हर एक इंसान जो आता है इस दुनिया में, उसे कभी ना कभी दुख भी देखना पड़ता है और सुख भी, ठीक है। किसी को हो सकता है जल्दी दुख मिले, लेट से सुख मिले, किसी को हो सकता है जल्दी सुख मिले, लेट से दुख मिले, या फिर एक रोलर कोस्टर है, कभी दुख कभी सुख, कभी दुख कभी सुख। Okay, so accept your life as it is and always be hopeful for the upcoming future, ठीक है। क्योंकि कर्म करना आपका काम है, सोचना आपका काम है, लेकिन जो रिज़ल्ट होगा, ठीक है, वो इसके ऊपर ही निर्भर करेगा। तो आपको अपना प्रेजेंट ब्यूटीफुल बनाने की कोशिश करनी पड़ेगी, तब जाके आप फ्यूचर में कुछ अच्छा एक्सपेक्ट कर पाओगे। और जब कभी लाइफ में कुछ बुरा हो, कुछ गलत हो या कुछ काम ना बने, तो ज़रूर बैठ के सोचना कि कहाँ पे आपने गलत डिसीशंस लिए हैं, कहाँ पे आपने गलत चॉइसेस बनाए हैं, जिस वजह से आपको इस तरीके की चीज़ें देखनी पड़ रही है, ठीक है। तो हर एक चीज़ किस्मत में नहीं होती, बहुत सारी चीज़ ऐसी होती हैं जिसे हम खुद अट्रैक्ट करते हैं या जिसे हम खुद चुनते हैं, एंड उसके अकॉर्डिंगली फिर लाइफ में एक्सपीरियंसेस हो जाते हैं, चाहे वो अच्छे हो या बुरे हो, ठीक है। सो या फेथ भगवान पे ज़रूर रखें, चाहे सिचुएशन कैसा भी हो, क्योंकि जब आप फेथ रखते हो ना तो आप बड़े से बड़े प्रॉब्लम से भी निकल जाते हो, चाहे आप कितनी भी बड़ी गलती कर दो, कुछ भी कर दो। लेकिन अगर भगवान के ऊपर फेथ नहीं है, आप ईश्वर से जुड़े ही नहीं हो, तो लाइफ में तरक्की होने के बावजूद, लाइफ में सब कुछ मिलने के बावजूद भी एक खालीपन हमेशा बना रहता है, जो कि बाद में जाकर रियलाइज़ होता है। Okay, divine order. Okay, so आपको बताया जा रहा है कि दिल की सुनिए, जो सही लगे उसे आप कीजिए। आप पूरे तरीके से प्रोटेक्टेड हो। यहाँ पे आप पर्पल कलर देख देख पा रहे हो, ठीक है। ये आपको सिंबलाइज सिंबलाइज कर रहा है एमेथिस्ट को, ठीक है। एंड डेफिनेटली आप प्रोटेक्टेड हो, तो सारे टॉक्सिसिटी को अपने अंदर से हटाइए, अपने दिल की सुने, ठीक है। और uh, जो आपको सही लगता है वो कीजिए, क्योंकि अल्टीमेटली अगर आप दिल की सुनोगे तो दिल आपको सही रास्ता ही दिखाने वाला है, क्योंकि अभी आपका दिल जो है वो एक्टिवेटेड स्टेट में है, ठीक है। And cosmic gateway, your thoughts are magnetic and powerful, miraculous changes are coming. Yes, इस नेक्स्ट थ्री डेज ज़रूर अपने माइंड सेट पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिएगा कि आप क्या सोच रहे हो, जितना ज़्यादा हो सके उतना पॉजिटिव रहना है, क्योंकि ये नेक्स्ट थ्री डेज़ मैंने आपको पहले भी बताया, वही यहाँ पर आया है गाइडेंस में, आप लोग पढ़ भी सकते हो, ठीक है, कि जो सोचोगे जैसा चाहोगे वैसा होगा। तो ज़रूर से ज़रूर अपने थॉट्स पे काम करें, अपने लाइफ को लेकर अच्छा सोचें, अच्छी चीज़ों को अट्रैक्ट करने की कोशिश करें, मैनिफेस्ट करने की कोशिश करें, and at least next three days try करें कि आप बिल्कुल भी डिप्रेस्ड या सैड ना रहें और अपने लाइफ को लेकर उल्टा सीधा अफर्मेशंस ना करें, ठीक है। चाहे कुछ भी प्रॉब्लम्स हो, हैप्पी रहने की कोशिश कीजिए। हैप्पीनेस एक ऐसी चीज़ है जिसे आप खुद खुद आपको क्रिएट करना है। आप किसी पे डिपेंडेंट नहीं हो सकते कि ये इंसान मेरे लिए ये करेगा तब जाके मैं खुश होंगी, या ये मेरे लाइफ में रहेगा तब जाके मैं खुश होंगी, या ये चीज़ें मेरी लाइफ में होंगी तब मैं खुश होंगी। हैप्पीनेस इज़ इन विद इन, ठीक है। हैप्पीनेस हैप्पी होने के लिए रीज़न ढूंढना नहीं पड़ता, हैप्पीनेस क्रिएट करनी पड़ती है। और अगर आप अनहैप्पी हो तो उसकी वजह भी आप खुद हो, ठीक है। तो किसी पे निर्भर मत रहो, किसी कोई चीज़ पे भी निर्भर मत रहो। खुशियाँ आपकी अंदर है, आप जिस तरीके से सोचोगे, जिस तरीके से पर्सपेक्टिव बनाओगे लाइफ का, लाइफ वैसी ही बनती चली जाएगी, ठीक है। तो हैप्पीनेस भी वही है, हैप्पीनेस इज़ एन इल्यूजन, ठीक है। वो एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है, वो एग्जिस्ट कर रहा है तो आपके भीतर कर रहा है, जो आप हो सकते हो हैप्पी, ठीक है। तो अपने हैप्पीनेस को क्रिएट करने की कोशिश करो रैदर सर्च करने के, ठीक है, क्योंकि हैप्पीनेस सर्च करने से नहीं मिलती, खुद से बनानी पड़ती है। सो या गाइज, ये थी आप लोग की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक के लिए बाय बाय।